हलो मैं दियर फ्रेंड्स आपका मेरे चैनल करंटे स्टेडी पर स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में आज मैं आपको एयर फोर्स ग्रूप एक्स एंड वाई इंटेक 2 2020 एक्जाम के बारे में पूरी जानकारी दूँगा तो दोस्तों वीडियो आप पूरा देखें दोस्त का 1 2020 में एक्जाम में किलिया नहीं हो पाया बड़ आपको टेंसल लेने की कोई जोत नहीं दोस्तों आपके लिए फिर से वेकंसी आ रही है आप अपनी तैयारी बस किजिए तो दोस्तों पहले हम आपको एयर फोर्स एंटेक्ट रजिस्टेशन के बारे में बताते हैं तो रजिस्टेशन 2020 का दोस्तों है एक जुलाई 2019 से 25 जुलाई 2019 दोस्तों इसी की पीच आपके ये डेट रहेगी बस एक या दो दिन इधर दर हो सकता है दोस्तों नहीं तो आपकी डेट रजिस्टेशन की यही रहेगी इसके बाद दोस्तों आपको बताते हैं ऑन-laiign examination date तो दोस्तों एक्जाम की ग्याड़ दोस्तों यह डेट आपकी fix है ऑन-laiign examination की जो feet है यह दोस्तों है आपका 13 सेप्टेमबर से 17 सेप्टेमबर के वीच है दोस्तों यह डेट आपकी fix है दोस्तों अगला इसके बाद आता है दोस्तों आपको admit card तो दोस्तों आपका admit card कब आए दोस्तो सेप्टेंबर के फर्स्ट वीक प्राउप का इसका एड्मिट काड आजाएगा इसके बाद दोस्तों मैं देखते हैं रिजल्ट दोस्तों इसका रिजल्ट जो होगा आपका रिजल्ट आपका रिजल्ट आपका रिजल्ट आजाएगा इसके बाद दोस्ता हम बात करते हैं liability criteria दोस्तो डेटा बर्थ है उसमें क्या मतलब की liability क्या होगी क्या योगता होगी तो आप पहले डेटा बर्थ देखते हैं तो डेटा बर्थ अगर दोस्तों आपका 10 जुलाई 1999 से 25 जुन 2003 के बीच है तो आप इसमें farm-filip कर सकते हैं दोस्तों मतलब कि आप जुलाई 1999 से जून 2003 के बीच आपका होना चाहिए तो आप farm-filip कर सकते हैं इसके बात दोस्तों बात करते हैं एजुकेशन कौलिफिकेशन की तो एजुकेशन कौलिफिकेशन में आप group X की बात करेंगे ग्रुप X की बात करेंगे दोस्तों तो ग्रुप X में क्या होता है कि आपको 12 इसमें 12 पास होना अनिवार है दोस्तों इसमें 12 पास होना अनिवार है वो भी 12 आपको mathematics और physics से होना चाहिए और उसमें आपको 50% होना अनिवार है कितना दोस्तों 50% ओवर्राल आपका result जो होना चाहिए 50% पास होने चाहिए और इसका दोस्तो एक और है कि आपको English में भी English का 50% होना चाहिए English में आपको 50% नंबर पाना अनिवार है तो दोस्तो इसके बाद हम देखते हैं दोस्तो ग्रुप वाई के तो दोस्तो ग्रुप वाई में क्या होता है दोस्तो ग्रुप वाई का आपका है कि इसमें भी आपको English में 50% पाना अनिवार है इसमें भी इंग्लिस में 50% पाना रहे है और ग्रूप वाई में क्या है दोस्तों आपको भी टॉल पर पास होना चाहिए किसी भी इस टीम से पास हो चाहे आप आर्ट से चाहे कामर्स चाहे बायो मतलब कुल मिला कि आपको minimum total overall इसमें भी 50% होने चाहिए और इसमें English में 50% minimum होने चाहिए दोस्तों इसमें एक आता है X-Group में इसके लिए 50% मार्स डिपलोमा में होना चाहिए डिपलोमा में होना चाहिए डिपलोमा वाले भी फार्म फिलप कर सकते हैं उसके लिए उनका उवराल डिप्लोमा में 50% मार्स होने चाहिए और डिप्लोमा में इंगलिस सब्जक्ट में उनका 50% होना चाहिए इसके पास दोस्तो हम बात करते हैं एक्जामिनेशन फीस के बारे में तो दोस्तो एक्जामिनेशन फीस जो इसकी होती है पर student ये आपका 20 रूपए होता आप एक farm fill up करते तो आपका 20 रूपए लगता है चाहे X ग्रूप और चाहे Y ग्रूप कोई ग्रूप के लिए 20 रूपए लगता है दोस्तों अगर वीडियो आपका अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करें मैं दोस्तों आपके लिए ऐसी वीडियो डिफेंस समंदित लाता रहूंगा ठैंक्स जै हिंद जै भारत